Dear student, welcome to all. जैसा कि आप सभी लोगों को पहले से पता है कि हम लोग बायोलॉजी की क्लास पढ़ रहे हैं, एनसीईआरटी क्लास। ये तीसरा वीडियो है। इसके पहले पहले चैप्टर के दो वीडियोज हम पढ़ चुके हैं। पहले चैप्टर का ही तीसरा वीडियो है। पोषण से संबंधित जानकारियाँ हम लोग पिछले अध्याय में पढ़ लिए थे। आज जो हम लोग पढ़ेंगे पोषण के प्रकार, यानी पोषण कितने प्रकार के होते हैं उनके बारे में सब कुछ डिटेल में समझेंगे। सबसे पहला जो है, पिछले वीडियो में भी हम लोग ये पढ़े थे, स्वपोषी किसे कहते हैं, जो प्राकृतिक तत्व अकार्बनिक तत्वों से जैसे कार्बन डाइऑक्साइड पानी की सहायता से अपना भोजन बना सकते हैं उन्हें हम स्वपोषी कहते हैं। और जो उन पे आश्रित होते हैं यानी अपना भोजन नहीं बना पाते उन्हें हम परपोषी कहते हैं। स्वपोषी में सभी हरे पौधे और बैक्टीरिया रखे गए थे, जबकि परपोषी में सभी कौन रखे गए थे, सभी जंतु और कवक रखे गए थे। तो आज एक एक के बारे में पढ़ेंगे, स्वपोषी के बारे में पढ़ते हैं। स्वपोषी जीव की कार्बन तथा कार्ब ऊर्जा की आवश्यकताएं प्रकाश संश्लेषण द्वारा पूरी होती हैं। यहाँ पे एक शब्द दिया गया, प्रकाश संश्लेषण द्वारा पूरी होती है। अब बात आती प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, तो आगे इसमें डिटेल में दिया गया है, तो फिर देख लेते हैं वहीं पे। यह वह प्रक्रम है जिसमें स्वपोषी बाहर से लिए पदार्थों को ऊर्जा पदार्थों को ऊर्जा संचित रूप में परिवर्तित कर देता है। ये पदार्थ कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल के रूप में लिए जाते हैं, जो सूरज के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर दिए जाते हैं। कह रहा है कि पौधों की या स्वपोषी जीवों की ये क्षमता होती है कि सूरज के पर्यावरण में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड और किसको, जल तथा सूरज के प्रकाश को लेकर के क्लोरोफिल की उपस्थिति में, क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है, देखिए क्लोरोफिल पत्तियों में पाया जाता है और जो हर्बेसियस यानी शाकीय पौधे होते हैं उनके तनों में भी पाया जाता है। तो यहाँ पे एक उसका एग्जाम्पल दिखाया गया, देखिए यहाँ पे पूरा उसका पत्ती की अनुप्रस्थ काट दिखाई गई है। ये मध्य सिरा है जो पत्तियों के बीच में पाई जाती है, जैसे ऐसे लीफ होती है तो इस लीफ के बीच में एक मध्य सिरा पाई जाती है जिसपे छोटी छोटी सिराएँ निकली होती हैं। ये सिराएँ हैं निकली हुई हैं, देखिए इन पर सिराएँ निकली हुई हैं। उसके बाद पर्णपटक और जो इस जाली वाली संरचनाएं पूरे पाई जाती हैं जो फैली होती हैं उसे पर्णपटक कहते हैं। कह रहा है यहाँ पे फ्लोएम और जाइलम बंडल पाया जाता है। जो फ्लोएम का काम क्या होता है, आपने नाइन्थ में पढ़ा है। फ्लोएम पौधों की पत्तियों में बने हुए भोजन को पौधों के अन्य हिस्सों तक पहुंचाता है, जबकि जाइलम का काम होता है कि जड़ द्वारा अवशोषित किए गए जल को पौधों के हर भाग तक ले जाने का कार्य करता है। तो यहाँ जाइलम और फ्लोएम बंडल है, संवहन बंडल भी इसे कहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे उसका अनुप्रस्थ काट दिया गया है। अनुप्रस्थ काट में यहाँ पे दिखा रहा है कि ऊपरी क्यूटिकल की लेयर है, ये ऊपरी बाह्य त्वचा है। फिर उसके बाद हरित लवक, हरित लवक को ही क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, ठीक है। तो क्लोरोप्लास्ट है जिसमें वायु कोष्ठक है, जिसमें हम भोजन हमारा बनता है, यानी पौधों का भोजन बनता है, हमारा नहीं पौधों का भोजन बनता है। फिर आगे कह रहा है देखिए, उपस्थित कार्बोहाइड्रेट को परिवर्तित कर देते हैं। ये सबको लेकर के क्लोरोफिल की उपस्थिति में किसमें परिवर्तित कर देते हैं? कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर देते हैं। किसमें परिवर्तित कर देते हैं? कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित कर देते हैं। मैं आपसे बता दूं, जब पौधे भोजन को लेते हैं यानी कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं और पानी को लेते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी की सहायता से ग्लूकोज बनाते हैं, फिर वही ग्लूकोज को कार्बोहाइड्रेट कहते हैं। लेकिन पौधे इसे ग्लूकोज के रूप में संचित नहीं करते हैं। संचित किस रूप में करते हैं? जो अपने पास रखते हैं तो स्टार्च के रूप में करते हैं। किस रूप में करते हैं? स्टार्च के रूप में करते हैं। अगर आपसे कोई पूछेगा तो किसमें बताएंगे? स्टार्च के रूप में संचित करते हैं। <clears throat> परिवर्तित कर दिए। कार्बोहाइड्रेट पौधे को ऊर्जा प्रदान करने में प्रयुक्त होते हैं। अगले अनुभाग में हम अध्ययन करेंगे कि यह कैसे होता है। जो कार्बोहाइड्रेट तुरंत प्रयुक्त नहीं होते हैं उन्हें मंड के रूप में संचित कर लिया जाता है। कह रहा है कि जो प्रयुक्त नहीं होते, जैसे आपके यहाँ भोजन बनता है, जो भोजन खाया नहीं जाता है उसे किसी चीज़ में हम प्रिजर्व कर देते हैं, रख देते हैं। उसी प्रकार से पौधों के पास तो फ्रिज, कूलर इत्यादि है नहीं, तो पौधे क्या काम करते हैं, उस भोजन को मंड के रूप में, मंड को इंग्लिश में स्टार्च कहते हैं, स्टार्च के रूप में संचित कर लेते हैं। यह रक्षित आंतरिक ऊर्जा की तरह कार्य करेगा तथा पौधे द्वारा आवश्यकता अनुसार प्रयुक्त कर लिया जाता है। कुछ इसी तरह की स्थिति हमारे अंदर भी देखी जाती है। हमारे द्वारा खाए गए भोजन व्युत्पन्न ऊर्जा का कुछ भाग हमारे शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहता है। देखिए, जो भोजन हम पौधे बनाते हैं और अपने पास इकट्ठा करते हैं वह मंड के रूप में इकट्ठा करते हैं, लेकिन जब वही भोजन हम अपने मतलब जंतु अपने शरीर में स्टोर करता है, इकट्ठा करता है, तो किस रूप में करता है? ग्लाइकोजन के रूप में करता है। मैं आपको बता दूं, ग्लाइकोजन और एक मंड, ये दोनों कार्बोहाइड्रेट का ही एक रूप है, कुछ और नहीं बल्कि कार्बोहाइड्रेट का एक रूप है। आपने पढ़ा होगा कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के होते हैं। एक को कहते हैं साधारण कार्बोहाइड्रेट, दूसरे को कहते हैं कौन सा कार्बोहाइड्रेट? संयुक्त कार्बोहाइड्रेट, और तीसरे को क्या कहते हैं? व्युत्पन्न कार्बोहाइड्रेट। ठीक, तो जिसे पॉलीसेकेराइड कहते हैं। इनको एक भाषा में कहते हैं सेकेराइड, साइंस की भाषा में इन्हें क्या कहते हैं? कार्बोहाइड्रेट को सेकेराइड। तो मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड और क्या कहते हैं? पॉलीसेकेराइड। तो पॉलीसेकेराइड तीन प्रकार के होते हैं, एक को दो प्लांट में पाए जाते हैं और एक एनिमल में पाया जाता है। तो जो दो प्लांट में पाए जाते हैं उसमें से एक पॉलीसेकेराइड होती है, किसे कहते हैं? स्टार्च, और दूसरे कहते हैं सेलुलोज, और जो तीसरी पॉलीसेकेराइड होती है जो होती है क्या कहलाती है? ग्लाइकोजन, जो कि किसमें पाई जाती है? जंतुओं में पाई जाती है। उम्मीद है कि आपको पसंद आया, समझ में आया होगा। नहीं समझ में आया होगा तो आप जब वीडियो क्लास देखेंगे उसमें व्हाइट बोर्ड पे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। अभी तो सिर्फ NCERT पढ़ रहे हैं हम लोग। फिर उसके बाद बात करते हैं, सिर्फ आपको NCERT पूरी पढ़ लेना है जहाँ से क्वेश्चन आपके बनते हैं। यहाँ पर देखिए कह रहा था कार्बन डाइऑक्साइड पानी को लेते हैं, क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या बन जाता है? ग्लूकोज बन जाता है, और ऑक्सीजन निकलती है, और क्या निकलता है? पानी निकल जाता है।
अब हम देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में वास्तव में क्या होता है। इस प्रक्रम के दौरान निम्नलिखित घटनाएं क्या-क्या होती हैं उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। पहला है क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश को अवशोषित करना। पहला कार्य क्या होता है? क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश को अवशोषित करना मतलब सोख लेना। जो क्लोरोफिल सूरज का प्रकाश आता है उसे अवशोषित कर लेता है। दूसरा काम होता है प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना। देखिए आपने थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा है कि ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना तो नष्ट की जा सकती, बस उसे एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तित किया जा सकता है। तो कह रहा है कि यह प्रकाश ऊर्जा जो सूर्य की ऊर्जा है या सौर ऊर्जा है उसे रूपांतरित कर देता है किसमें? रूपांतरित कर देता है रासायनिक ऊर्जा में तथा जल अणुओं को हाइड्रोजन में तथा जल अणुओं का हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन में अपघटन हो जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन होता है। कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट में क्या होता है? अपचयन होता है। एक नंबर के क्वेश्चन के लिए इसे याद रखना आपको जरूरी है। यह आवश्यक नहीं कि यह चरण तत्काल एक के बाद दूसरा हो। कह रहा है यह आवश्यक नहीं, जो तीन चरण आपके दिए गए हैं ये जरूरी नहीं कि एक के बाद दूसरा हो ही। उदाहरण के लिए मरुस्थल मरुद्भिद पौधे रात्रि में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। कह रहा है मरुद्भिद के जो पौधे होते हैं मीजोफाइट प्लांट, वो क्या काम करते हैं? रात में कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और एक मध्यस्थ उत्पाद बनाते हैं। इनके बीच में एक मध्य उत्पाद बनता है जो पायरो एनल प्राइवेट कहते हैं, पीईपी कहते हैं, ठीक, बनता है। दिन में क्लोरोफिल ऊर्जा अवशोषित करके अंतिम अवस्था बनाते हैं और दिन में क्या करते हैं, ये ऊर्जा को अवशोषित करके अंतिम अवस्था बनाते हैं। आइए हम देखें कि उपरोक्त क्रिया में, एक मिनट, उपरोक्त अपक्रिया का प्रत्येक घटक प्रकाश संश्लेषण के लिए किस प्रकार आवश्यक है। यदि आप ध्यानपूर्वक एक पत्ते की अनुप्रस्थ काट का सूक्ष्मदर्शी द्वारा अवलोकन करेंगे तो आप नोट करेंगे कोशिकाओं के हरे रंग के बिंदु दिखाई देते हैं। ये बिंदु कोशिकांग है जिन्हें क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे जब इस सूक्ष्मदर्शी से देखा गया तो हरे रंग के बिंदु दिखाई दे रहे हैं ना, इन्हीं को कोशिकांग कहते हैं या क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, ठीक। इनमें क्लोरोफिल होता है। आइए हम एक क्रियाकलाप करके जो दर्शाता है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है उसे जानते हैं। कह रहा है कि क्या प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल आवश्यक है, अगर एक क्वेश्चन पूछा जाए तो कैसे बताएंगे, तो यहाँ पे क्रियाकलाप द्वारा दिया गया है। अब करेंगे क्या आप क्रियाकलाप में देखिए क्या क्या है। गमले में लगा एक सबलित पत्ती वाला पौधा लीजिए, मतलब एक अच्छी पत्ती वाला पौधा लीजिए। उदाहरण के लिए मनी प्लांट या क्रोटन का पौधा। मनी प्लांट आपने देखा होगा, मनी प्लांट का एक पौधा ले लेते हैं। पौधे की तीन, पौधे को तीन दिन अंधेरे कमरे में रखिए। कहाँ रखना है? जहाँ सूरज का प्रकाश ना पहुंचे, अंधेरे कमरे में रखिए, ताकि उसका संपूर्ण मंड प्रयुक्त हो जाए, ताकि उसमें जितना भी उस स्टार्च को इकट्ठा कर रखा है धीरे धीरे पौधा खा के ख़त्म कर देगा, ख़त्म हो जाएगा। अब पौधे को लगभग छः घंटे के लिए सूरज के प्रकाश में रखिए। अब दूसरे दिन, तीन दिन के बाद चौथे दिन उसे कहाँ रख दीजिए? सूरज के प्रकाश में रख दीजिए।
पौधे में, पौधे से एक पत्ती तोड़ लीजिए, इसके हरे भाग को अंकित करिए तथा उन्हें एक कागज पर ट्रेस कर लीजिए। हरे भाग को कहीं जहाँ जहाँ हरा भाग बचा हुआ उसको इंगित करिए और उन्हें एक ट्रेस कर लीजिए, कहीं नोट कर लीजिए। कुछ मिनट के लिए इस पत्ती को उबलते पानी में डाल दीजिए। कह रहा है पत्ती को उबाल करके पानी में भिगो देना, उबलते हुए पानी में भिगो देना। इसके बाद इसे अल्कोहल से भरे बीकर में डुबो देना है। फिर अल्कोहल के बीकर में उस पत्ती को, जो पत्ती आप पानी में उबालें उसी को छान छान करके किसमें डाल देना है, पत्ती को अल्कोहल के बीकर में। इस बीकर को सावधानी से जल उष्मक में रखिए, तब तक ना गर्म करिए जब तक कि अल्कोहल उबलने ना लगे। तब तक गर्म करिए जब तक कि अल्कोहल उबलने। धीरे धीरे अल्कोहल को गर्म करना ताकि अल्कोहल क्या करे, उबलना शुरू कर दे। धीरे धीरे अल्कोहल को गर्म करेंगे तो कुछ देर बाद अल्कोहल क्या होगा, उबलना शुरू कर देगा। पत्ती के रंग का क्या होता है, विलयन का रंग कैसा हो जाता है, ये दो क्वेश्चन है आपको। कुछ मिनट ये आप प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको पता चलेगा, दोनों क्वेश्चन का आंसर देना है। अब कुछ मिनट के लिए इस पत्ती को आयोडीन के तनु विलयन में डाल दीजिए। कुछ मिनट के लिए क्या करेंगे, उसे आयोडीन के विलयन में पत्ती को छान लीजिए, अल्कोहल में से आयोडीन के विलयन में डाल दीजिए। पत्ती को बाहर निकाल कर उसमें आयोडीन से धो लीजिए। पत्ती के रंग का अवलोकन कीजिए और प्रारंभ में पत्ती का जो ट्रेस किया था उससे उसकी तुलना करिए। कह रहा है जो पत्ती पे आप गोला लगाए थे कि ये पत्ती हरा भाग है, अब उस भाग का अवलोकन करिए। पत्ती के विभिन्न भागों में मंड की उपस्थिति के बारे में आपका क्या निष्कर्ष निकलता है उसे आप लिखिए, अपने फाइल में नोट कर लीजिए। अब हम अध्ययन करते हैं कि पौधे कार्बन डाइऑक्साइड कैसे प्राप्त करते हैं। कक्षा नौ में हमने रंध्र की चर्चा की थी, क्लास नौ में पढ़े थे आप, जो पत्ती की सतह पर सूक्ष्म छिद्र होते हैं। प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है। लेकिन यहाँ यह जानना भी आवश्यक है कि गैसों का आदान प्रदान तने, जड़ और पत्तियों की सतह से भी होता है। देखिए, अब आपसे अगर कोई पूछेगा, आपसे जैसे बहुविकल्पिक प्रश्न पूछ दिया जाता है कि गैसों का आदान प्रदान होता है, तो उसमें ऑप्शन दे देगा पत्तियों से, जड़ों से, तनों से या सभी से। तो आप किससे लगाएंगे? सभी से। ठीक है, पौधे के हर एक हिस्से से गैसों का आदान प्रदान होता है। इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में जल की हानि, कह रहा है इन रंध्रों से पर्याप्त मात्रा में क्या हो जाती है, जल की हानि हो जाती है। अतः जब प्रकाश संश्लेषण के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता नहीं होती है तब पौधे इन छिद्रों को बंद कर लेते हैं। छिद्रों का खुलना और बंद होना द्वार कोशिकाओं का एक कार्य होता है। जो द्वार कोशिकाएं होती हैं, जैसे द्वार पे आपके गेट कीपर होते हैं, उनका काम क्या होता है, गेट को खोलना और गेट को बंद करना। वैसे द्वार कोशिकाओं का काम क्या होता है कि कब आवश्यकता है तब खोल देते हैं, जब आवश्यकता नहीं होती तो उन्हें क्या कर देते हैं, बंद कर देते हैं।
द्वार कोशिकाओं से जब जल अंदर आता है तो वो फूल जाती हैं। द्वार कोशिकाओं से जब जल अंदर आता है तो वो फूल जाती हैं और रंध्र का छिद्र खुल जाता है। इसी तरह जब द्वार कोशिकाएँ सिकुड़ती हैं तो रंध्र छिद्र बंद हो जाता है। कह रहा है जब जल अंदर आता है द्वार कोशिकाएँ फूल जाती हैं और द्वार खुल जाता है, और जब द्वार अंदर चली जाती तो पानी खत्म हो जाता है तो ये सिकुड़ जाती है। अब दूसरी क्रियाकलाप आपका है, क्रियाकलाप नंबर दो है, लगभग समान आकार के गमले में लगे दो पौधे लीजिए। तीन दिन तक उन्हें अंधेरे कमरे में रखिए। अब प्रत्येक पौधे को अलग अलग कांच पट्टिका पर रखिए। एक पौधे के पास वॉच ग्लास को पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखिए। जब पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करने के लिए किया जाता है। चित्र चार दशमलव चार के अनुसार, छः दशमलव चार के अनुसार दोनों पौधों को अलग अलग बेल जार में ढक दीजिए। जार के तले को सील करने के लिए काठ पट्टिका का वैसलीन लगा दीजिए। इससे प्रमुख वायुरोधी हो जाते हैं। लगभग दो घंटे के लिए पौधे को सूर्य के प्रकाश में रखिए। प्रत्येक पौधे से एक पत्ती तोड़िए और उपरोक्त क्रियाकलाप की तरह उसे मंड की उपस्थिति की जाँच कीजिए। क्या दोनों पत्तियाँ समान मंड की उपस्थिति दर्शाती हैं? इस कला क्रियाकलाप से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं उसे अपने फाइल में लिखिए। उपरोक्त दो क्रियाकलापों के आधार पर हम क्या यह हम ऐसा प्रयोग कर सकते हैं जिससे प्रदर्शित हो सके कि प्रकाश संश्लेषण के लिए सूरज की उस सूरज के प्रकाश की आवश्यकता होती है। अब तक हम यह चर्चा कर चुके हैं कि स्वपोषी अपनी ऊर्जा आवश्यकता की पूर्ति कैसे करते हैं, लेकिन उन्हें भी अपने शरीर के निर्माण के लिए अन्य कच्ची सामग्रियों की आवश्यकता होती है। स्थलीय पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जल की पूर्ति कह रहा स्थलीय पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक जल की पूर्ति जड़ों द्वारा मिट्टी में उपस्थित जल के अवशोषण से करते हैं। नाइट्रोजन, फास्फोरस, लोहा तथा मैग्नीशियम सरीके अन्य पदार्थ भी मिट्टी से लिए जाते हैं। नाइट्रोजन एक आवश्यक तत्व है जिसका उपयोग प्रोटीन तथा अन्य यौगिकों के संश्लेषण में किया जाता है। ऐसे अकार्बनिक नाइट्रेट का नाइट्राइट के रूप में लिया जाता है, जिससे कार्बनिक पदार्थों के रूप में लिया जाता है। जीवाणु वायुमंडलीय नाइट्रोजन से बनते हैं। आपने नाइट्रोजन चक्र पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ में, जिसमें आपने पढ़ा होगा कि नाइट्रोजन जो पर्यावरण में उपस्थित है उसे पौधे अवशोषित नहीं कर पाते हैं, बल्कि उसे नाइट्रेट के रूप में बदलने के लिए बैक्टीरियाओं की सहायता लेते हैं। जैसे राइजोबियम है, नाइट्रोसोमोनास है, दो बैक्टीरिया उसमें हेल्प करती हैं, जिससे वो मिट्टी में नाइट्रोसोमोनास मिट्टी में नाइट्रोजन की पूर्ति करता है, जबकि राइजोबियम बैक्टीरिया लिग्यूमिनस प्लांट की गांठों में पाए जाते हैं और वहाँ से मिट्टी की वो क्या काम करते हैं, उत्पादकता बढ़ा देते हैं और नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कन्वर्ट कर देते हैं और पौधे की उत्पादकता बढ़ जाती है, पौधों का विकास होता है। तो ये था स्वपोषी। इसके बारे में हम लोग सब कुछ व्हाइट बोर्ड पे डायग्राम के माध्यम से, प्रैक्टिकल के माध्यम से सब कुछ समझेंगे, लेकिन अभी NCERT खत्म करना है, इसलिए NCERT को इतना ही पढ़िए।
विषमपोषी पोषण के बारे में पढ़ते हैं। प्रत्येक जीव अपने पर्यावरण के लिए अनुकूलित है। भोजन के स्रोत तथा उपलब्धता के आधार पर पोषण की विधि विभिन्न प्रकार की हो सकती है। इसके अतिरिक्त यह जीव के जीव के भोजन ग्रहण करने के ढंग पर भी निर्भर करती है। उदाहरण के लिए यदि भोजन स्रोत अचल है जैसे कि घास, या गतिशील है जैसे कि हिरण, दोनों प्रकार के भोजन का अधिगमन का तरीका भिन्न भिन्न है। तथा गाय और शेर किस पोषक उपकरण का उपयोग करते हैं ये भी भिन्न है। जीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने और उसके उपयोग के अनेक युक्तियां हैं। कुछ जीव भोज्य पदार्थों का विघटन शरीर के बाहर ही कर देते हैं और तब उसका अवशोषण करते हैं। फफूंदी, ईस्ट और मशरूम आदि कवक इसके उदाहरण है। अन्य जीव संपूर्ण भोज्य पदार्थ को अंतर्ग्रहण करते हैं और उनका पाचन शरीर के अंदर करते हैं। जीवों द्वारा किस प्रकार का किस प्रकार किस भोजन का अंतर्ग्रहण किया जाता है तथा उसे पाचन की विधि कैसे उसके शरीर की क्रिया अभिकल्पना तथा कार्यशैली पर निर्भर करता है। घास, फल, कीट, मछली या मृत खरगोश खाने वाले जंतुओं के अंतर के बारे में आप क्या सोचते हैं? कुछ अन्य जीव पौधे और जंतुओं का बिना मारे उनसे पोषण प्राप्त करते हैं। यह पोषण युक्त अमरबेल, किलनी, जू, लीच, फीताकृमि सरीखे अन्य जीव आते हैं। अब एक एक करके समझते हैं इसमें। देखिए, कह रहा प्रत्येक जीव अपने पर्यावरण के लिए अनुकूलित है। भोजन के स्वरूप और उपलब्धता के आधार पर पोषण की अलग अलग विधियाँ, जैसे जिस प्रकार का जीव होगा उसके भोजन का तरीका भी अलग होगा। उदाहरण के लिए यदि भोजन स्रोत अचल हो और भोजन करने वाला जैसे कि हिरण वो चलायमान हो, भोजन स्रोत अचल हो, जैसे घास अचल है और दोनों प्रकार के भोजन का अधिगम तरीका अलग अलग, दोनों अलग अलग प्रकार के भोजन करेंगे। तथा गाय और शेर किस पोषक उपकरण का उपयोग करते हैं इनके बारे में भी जानेंगे। जीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने तथा उपयोग की युक्तियों के अनेक युक्तियां हैं। कुछ जीव भोज्य पदार्थों का विघटन शरीर से बाहर ही कर देते हैं, यानी भोजन करने से पहले उसे सड़ा डालते हैं, जब वो उपयोगी हो जाता है तो उसका न्यूट्रिएंट ले लेते हैं। जैसे कि आप देखते हैं मशरूम या कुकुरमुत्ता जब उगता है तो कहाँ उगता है? घा खाद सड़े गले पदार्थों पे, वही जैसे खाद पे, गोबर की खाद पे, तो सड़े गले पदार्थों पे उगता है। तो इसका मतलब जो फफूंदी लगते हैं, कवक लगते हैं, तो कहाँ उगते हैं? इस पे उगते हैं। इसका मतलब कि वो अपने भोजन का विघटन अपने शरीर से बाहर ही कर दिए, शरीर के अंदर ले जाके नहीं करते। लेकिन हम लोग क्या काम करते हैं, पहले भोजन को ग्रहण करते हैं, भोजन शरीर के अंदर जाता है, उससे पाचन करते हैं, उसमें उपस्थित तत्वों को शरीर अवशोषित करता है और अवशोषित करने के बाद हमको भोजन की ऊर्जा प्राप्त होती है।
कह रहा है कि कुछ जीव अलग अलग प्रकार से भोजन करते हैं, जैसे कि मान लो घास का भोजन का तरीका अलग होगा, कीट के भोजन का तरीका अलग होगा, मछली के भोजन का तरीका अलग है, जबकि वहीं पे स्थल पे पाए जाने वाले जंतुओं के भोजन का तरीका अलग है, मनुष्य के भोजन का तरीका अलग है। उसी प्रकार से अलग अलग तरीकों के आधार पर भोजन को अलग अलग भागों में बांटा जा सकता है। जैसे कि एक भोजन का तरीका होता है कि एक ऐसा जीव है जो किसी जीव को मारता ही नहीं, उसके जिंदा रहने पे उसके ऊपर आश्रित होकर के अपना भोजन ग्रहण करता है, जैसे कि किलनी, जोंक जोंक, लीच, ठीक है, ये सब क्या करते हैं आपके शरीर को। अमरबेल, अमरबेल क्या होता है, लेप्टनी कहते हैं इसे साधारण भाषा में। पौधों के ऊपर चढ़ जाता है और चढ़ करके उससे पौधों के तत्व को ले लेता है। जोंक आपके शरीर में चिपक के आपका खून पीते हैं। मच्छर आपके शरीर में नहीं पाए जाते हैं लेकिन उड़ करके आते हैं, आपका खून पीते हैं। उसी तरह से जू आपके शरीर में बालों में पाई जाती है और आपके भोजन, आपके शरीर में बने हुए भोजन से अपना भोजन ग्रहण करती है। अब कह रहा है कि जीव अपना पोषण कैसे करते हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे, जीव अपना पोषण कैसे करते हैं। उसके बाद मनुष्य में पोषण पढ़ेंगे अगले वीडियो में। क्योंकि भोजन और उसके अंतर्ग्रहण की विधि भिन्न है, अतः विभिन्न जीवों में पाचन तंत्र भी भिन्न भिन्न है। कह रहा है भोजन ग्रहण करने की विधियां अगर भिन्न है तो पाचन की भी विधियां भिन्न होंगी। ये एक कोश की जीवों में भोजन संपूर्ण सतह से लिया जाता है। कह रहा है जो उस शरीर की कोशिकाएं होती हैं, एक कोश की जीवों में भोजन वहीं से लिया जाता है। लेकिन जीवों की जटिलता बढ़ने के साथ साथ विभिन्न कार्य करने वाले अंग विशिष्ट हो जाते हैं। अगर जैसे जैसे कोशिकाओं की वृद्धि होती है, शरीर जीवों की शरीर क्या होती है, विशिष्ट प्रकार की होती जाती है, वैसे वैसे अलग अलग कार्य के लिए अलग अलग शरीर में अंग बना दिए जाते हैं। अब मनुष्य में भोजन के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है, तो भोजन वहाँ से पचेगा। उदाहरण के लिए अमीबा कोश की सतह से अंगुली जैसी अस्थायी प्रवर्ध की मदद से भोजन ग्रहण करता है। अमीबा में एक नए प्रकार की संरचना पाई जाती है, बना लेता है, जिसे स्यूडोपोडिया कहते हैं। अस्थायी प्रवर्ध उग जाता है जो भोजन को ग्रहण करने में मदद करता है। यह प्रवर्ध भोजन के कणों को घेर लेते हैं तथा संगलित होकर खाद्य रिक्तिकाएं बनाते हैं। खाद्य रिक्तिका के अंदर जटिल पदार्थों का विसरण सरल पदार्थों में किया जाता है और वे कोशिका द्रव्य में विसरित हो जाते हैं। पचा हुआ अपच पदार्थ कोशिका की सतह की ओर गति करता है तथा शरीर से बाहर निष्कासित निष्कासित कर दिया जाता है। पैरामीशियम भी एक कोशिकीय जीव जिसकी कोशिका का एक निश्चित आकार होता है तथा भोजन एक विशिष्ट स्थान से ही ग्रहण किया जाता है। भोजन इस स्थान तथा पच्छाब की गति द्वारा पहुंचता है जो कोशिका को पूरी सतह से ढक लेते हैं या ढके होते हैं। अब यहाँ पे देखिए इसके बारे में कह रहा है कि एक कोशिकीय जीव है जिसका नाम क्या है, अमीबा है। अमीबा में क्या हुआ, इस स्यूडोपोडिया का निर्माण हो गया। अमीबा आप जानते हैं, पिछले क्लास में आपने पढ़ा है कि अमीबा क्या होता है, इर्रेगुलर शेप होता है, इसका कोई निश्चित आकार नहीं होता है। इसने अपने ऊपर कूटपाद बना लिया, इस कूटपाद में भोजन चला गया, भोजन इसके शरीर के अंदर प्रवेश कर गया, कूटपाद बंद हो गया और उसे जो कठोर भोजन था उसे तोड़ करके सरल विसरण भोजन के रूप में बदल दिया गया, जिससे अमीबा को ताकत मिल गई, उसको एनर्जी मिल जाती है। मनुष्य में पोषण है, लेकिन इसको हम लोग पढ़ेंगे अगले वीडियो में। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो अपने दोस्तों को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।